हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं रजनी की रेसिपी और आज हम बनाने जा रहे हैं गन्ने के रस से खीर। आपने बहुत सारी खीर खाई होंगी, लेकिन आज हम गन्ने के रस से ही खीर बनाएँगे। ये देखिए, ये मैंने ले ली चावल। चावल का आपको ध्यान रखना है कि हमने चावल बासमती बिल्कुल नहीं लेने हैं। हमारे पास जो मोटे चावल होते हैं वही लेने हैं, जिनकी हम ज़्यादातर देखा होगा आपने खिचड़ी वगैरह बनाते हैं। आपको इस बात का ध्यान रखना है, जब भी खीर बनाएँ तो आप मोटे चावलों की ही बनाएँ। लेकिन आज हम बिल्कुल देसी अंदाज में बनाने जा रहे हैं चूल्हे पर। ये देखिए, मैंने ले लिया है इसमें दो किलो रस, जो कि आपको बाज़ार में अच्छी तरीके से मिल जाएगा। ये ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है और ये बहुत ही आसानी से मिल जाता है। ये देखिए, ये ले लिया है मैंने खाने का सोडा, जिसे बोलते हैं मीठा सोडा भी। इसे डालना इसलिए पड़ता है कि जो रस आता है उसके ऊपर जो गंदगी होती है वो ये सोडा है उसे निकाल देता है। ये देखिए, इसे धीरे धीरे जैसे ही ये उबाल आना स्टार्ट होगा तो हमारे जो रस है उसके ऊपर एक मैली सी आ जाती है, जो कि झाग के साइड में उसे निकाल लेते हैं। उसके निकालने के बाद ही हमने जो चावल लेने हैं वो देखिए अच्छी तरीके से धो के इसमें डाल लिए हैं। और ये तब डाल लें तब हमारा जो रस लिया हुआ काफ़ी अच्छी तरीके से उबाल आ जाए। इसे बनाने के लिए हमें आध घंटा लगता है, तीस से चालीस मिनट लगते हैं। देखिए हमारी खीर बनकर अच्छी तरीके से तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए हमने खीर को अच्छी तरीके से बना लिया, आप देख सकते हैं। और ऊपर से लगा लिया है हमने गोला, गोला बादाम। ये देखिए, आज तक आपने काफ़ी सारी खीर खाई होंगी, लेकिन आज तक आपने गन्ने की खीर नहीं खाई, तो मेरी तरह से बनाकर ज़रूर खाइए आप और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ये बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए, हमने गोला किशमिश इसमें डाल लिया है और इसमें इलायची पाउडर डालें खुशबू के लिए। ये देखिए, ये हमारी खीर बनकर बिल्कुल एकदम तैयार हो चुकी है और आज हमने बिल्कुल आपको गांव की याद दिला दी है। इस तरीके से अगर आप खीर खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया लगने वाली है, आप उंगली चाटते रह जाएंगे। ये देखिए हमारी खीर रेडी है। अगर आपको अच्छी लगती है मेरी वीडियो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपको कैसी लगी है। ये देखिए दोस्तों, आज से बाद में आपने कभी नहीं खाई होगी ऐसी खीर।